Hi dear students, welcome to G-Centric. स्वागत है आपका इस सीरीज में जिसमें हम PYQ सॉल्व कर रहे हैं और जान रहे हैं आईआईटी के माइंडसेट को। आईआईटी ने कोई क्वेश्चन दिया है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ राज होते हैं, कई बार होते हैं, कई बार नहीं होते हैं। कहानी बिल्कुल साधारण सी होती है, आंसर लेके आना होता है, लेकिन चाहे उसके पीछे राज हो ना हो, इस सीरीज़ में हमारा मकसद क्या है, हम पहले से आईआईटी के दिमाग को, आईआईटी के पैटर्न ऑफ आस्किंग को, यानी कि क्वेश्चन आस्किंग का जो पैटर्न है उसको जाने, समझे, फील करें, ताकि एग्जामिनेशन में एग्जाम देते टाइम किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पुराने क्वेश्चन के पैटर्न से लिंक करे तो आप अच्छे से उसको डील कर पाएँ। क्योंकि यहाँ लड़ाई क्वेश्चन को सिर्फ सॉल्व करने की नहीं है, क्वेश्चन को टाइमली सॉल्व करने की है। आज का क्वेश्चन, आज की क्लास का GATE EE का क्वेश्चन ट्वेंटी, सॉरी, 2013 का क्वेश्चन एंड 1 मार्क का क्वेश्चन। क्या बोल रहे क्वेश्चन, जानने की कोशिश करते हैं। The equation has no solution, non zero unique solution, only one solution and multiple solution. ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन से रिलेटेड है और जब भी हम सॉल्यूशन की बात करते हैं हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बनाते हैं, ये आपको पता ही है, लाइक दिस, जिसका कि आगे हम प्रोसीड करते हैं और समझते हैं कि क्या होने वाला है, है ना। X is equal to B, this is the entire format. But यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका B वाला जो हिस्सा है ना वो तो गायब है, वेनिश है, होमोजीनियस टाइप की इक्वेशन है, आपको समझ में आ रहा है, तो कोई वांदा नहीं है। आप A augmented B बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अब पूरी कहानी इससे हम जज करेंगे कि हमारे कितने सॉल्यूशन है, नहीं है, क्या है, किधर से है, ठीक है। चलिए बनाने की कोशिश करते हैं। यदि ओ ए ऑगमेंटेड बी मैट्रिक्स में बनाऊंगा तो मैं पाऊंगा कि this would be 2 minus 2 1 and minus 1, this would be the entire कहानी। अब मुझे कुछ नहीं करना है, मैं सॉल्यूशन प्राप्त करना है ना, रो एशेलॉन फॉर्म से इसको, इसकी रैंक तक जाऊंगा मैं, तो मैं पाऊंगा, यदि मैं रो एशेलॉन फॉर्म से सबसे पहले 1 माइनस 1 कर देना चाह रहा हूँ, 2 माइनस 2 कर देना चाह रहा हूँ, मैं एग्जाम पैटर्न में, एग्जाम वाले स्टाइल में करना चाह रहा हूँ, लिखूंगा नहीं कि मैंने कोई एडजस्टमेंट कर दिया। 1 माइनस 1 किया, 2 का गुणा किया, इसमें सब्ट्रैक्ट किया तो यहाँ पे 0 आ गया मेरे बच्चे। 2 का गुणा किया, इसमें सब्ट्रैक्ट किया, यह आ गया है। इसकी रैंक जो आई वो क्या आ रही है, if this is augmented matrix, और वैसे होमोजीनियस के फॉर्म में बी का तो कोई मतलब नहीं है, तो ये रैंक ऑफ ए भी आप समझिए, और रैंक ऑफ ए जो आ रही है ना प्यारे बच्चे, वो आ रही है 1।
और रैंक, ये जो रैंक आ रही है अननोन, नंबर ऑफ अननोन कितने हैं यहाँ पे, दो अननोन देख लीजिए, x one and x two. तो इन अननोन से ये रैंक जो है वो कम है, यस और नो, अननोन या वेरिएबल से ये कम है। ये यदि कम है तो हमने सिस्टम ऑफ इक्वेशन में आपको अच्छे से पढ़ाया है मैथमेटिक्स में कि ये नो सॉल्यूशन वाली कंडीशन है। नो नहीं सर, ये सॉल्यूशन वाली कंडीशन है, लेकिन इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन वाली कंडीशन है। Infinite many solution, multiple solution, infinite many solution. लेकिन क्या होता अगर यदि ऐसा हो जाता आपकी आंखों के सामने, सपोज आपका रैंक ऑफ ए जो है बेटा वो नंबर ऑफ अननोन के बराबर आ जाता, तो इस केस में हम बोलते हैं यूनिक सॉल्यूशन। आगे बात समझ में, यूनिक सॉल्यूशन का मतलब होता सिर्फ और सिर्फ one solution. Got the point? बड़ा इजी क्वेश्चन था यार।